असलाम अलेकूं, गुड मॉर्णिंग स्टूडेंट्स, वो पिर दो अरफी और से अरफी फास बन गेते जैसे बे की हमने friendship करवाई हलिव से बे की फैमिली की तो वो ब, प, ट, स, ऐसे बन गेते न, ऐसे ही हमने दो अरफी फास बनाए और भी से अरफी फास लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि इन इलफास को इसाथ हमने हम आवाज इलफास बनाने हैं जैसे टीचर बोलती है बाल, चाल, खाल ठीक है तो इनको बोलते हुए बाल, चाल, खाल क्यानी कि जब टीचर ने इनको बोला तो इनकी साउंड, इनकी आवाज एक जैसी थी ठीक है और आज हम करेंगे लेके हम आवाज इल्फाज जी बिटा, ले के हम ओाज इन्फाज, look at the more, ले के हम ओाज इन्फाज, ले है, इसके साथ इंको मिला करें हम, हम ओाज इन्फाज बनाएंगे, ले के हम ओाज इन्फाज, सबसे पहले आपको बता हो Bible जाहीं, जैसे आपको याद है, हमने friendship कर वायी थी, ले की, A थो यह क्या बन गया? ले, जी, विल्कुल ठी और एसे ही, तमाम हरूफ की क फ्रेंट्शिप करवाए早 बे की कि तो इन इल्फाँस को हमने ले से ले के हम अवाज इलिए यानि के इन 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 इलिए को जब आक ले को मिलां के लिखेंगे तो अवाज एक जैसी आही है सेम सौंड हम आहँ एलिए आप जोड तो आप ने कर ली यह आप आप ला छाने लुcomm कि आपको पता है कि यह friendship friends है words है, ilfaz है या loves है, हरूफ जो है, यह friendship वाले है, पा, ले ता, ले का, ले जा, ले बा, ले ठीक है पेटा, अब हम इनको write करते हैं क्योंकि यह है, ले के हम आवाज, ilfaz सबस्ब रहने आप write करेंगे पा, ले पा, यानि कि आपको पता है कि यह पे को अली की friendship परके पा बन जाता है पा, ले उसके बाद आप लिखेंगे ता ले नेक्स आप write करोगे, ता ले जब आपने लिखना है हम आवाज, ilfaz को तो यह याद रखना है, परिशान नहीं हो न कि यह जो माई पास हरूफ है, यह friendship वाले हरूफ है, जो कि हम नस्री में कर चुके हुए है अब आएगा जब ले बा ले क्योंकि यह हम आवाज, ilfaz है तो आपने तोड़, यह ऐसे पेली बाल, आमड़ी बाले ऐसे नहीं बोला यह आपको सिखाने के लिए बताया जा रहा है कि यह friendship वाले अरूफ को उनने ले से मिलाना है, और ले क्या होता है दुबारा से repetition कर लेते हैं हम आवाज, जिनकी आवाज जिनकी sound आखे में एक जसी होती है पाले देखें, सब के राश्क में ले आ रहा है बाले पाले ताले काले जाले तो डियर स्टूरेंट्स यह आपका आज का पुनवान था हम अवाज फास और हम अवाज फास ले के दे आपने अप क्या करना है आपको प्पी पैटर्टर्ण बता है कि आपने जीम का अवाज का सबसे पहले आपने तारीक लिओती है प parks क करना होते है इसके बाद दिन मैंसे करना होता है अच्छी सी format से आपने लेंगे रहा हम अवाज फास को लिखना है और बोल बोल के लिजदी लिए चा कि आ आपको जल्दी होजए okay dear students have a nice day take care of yourself Allah Hafiz